नमस्ते विद्यार्थियों, JCERT के डीजी स्कूल में आपका स्वागत है। विद्यार्थियों, आठवीं कक्षा के सामाजिक विज्ञान विषय के अंतर्गत हम इतिहास का अध्ययन कर रहे हैं और इतिहास के आपके JCERT पाठ्यपुस्तक के तीसरे अध्याय, जिसका नाम है ग्रामीण जीवन एवं समाज, तो इस तीसरे चैप्टर के दो वीडियो से मैं आपको परिचय करा चुका हूं और मैंने प्रयास किया है कि पाठ्यपुस्तक की अधिकांश चीज़ों को आपके समक्ष उसी रूप में प्रस्तुत करूं जिस रूप में किताब में उपलब्ध है। तो आपने उन दो वीडियोस को देखा होगा और चलिए इसी क्रम में अब हम ये जानने का प्रयास करते हैं कि भारत से बाहर कैरिबियन आइलैंड्स में जहाँ पे सेंट डोमिंगो नाम का एक स्थान है, तो सेंट डोमिंगो में गुलामों की कैसे बगावत होती है। तो सेंट डोमिंगो में जो गुलामों की जो बगावत है वो हमारे अध्ययन का विषय है। तो विद्यार्थियों, आप देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पे 18वीं सदी में कैरिबियन द्वीप, कैरिबियन द्वीप क्या होता है स्टूडेंट्स, मैं आपको नक्शे के माध्यम से बताऊंगा। तो 18वीं सदी में कैरिबियन द्वीप समूह के सेंट डोमिंगो में फ्रांसीसी कॉलोनी थी, यानी कि फ्रांसीसी उपनिवेश था, जैसे कि भारत अंग्रेजों का उपनिवेश था, जहां फ्रांसीसी बागान मालिक यानी कि फ्रेंच प्लांटर्स नील यानी इंडिगो और गन्ना यानी कि शुगर केन की खेती करवाते थे। और ये खेती किनसे करवाते थे? ये खेती अफ्रीका से लाए गए गुलाम मजदूरों यानी कि स्लेव्स के द्वारा करवाया जाता था। तो यही है हमारे अध्ययन का विषय, जिसे हम लोग कहते हैं सेंट डोमिंगो में गुलामों की बगावत। तो आप देख सकते हैं स्टूडेंट सत्रह सौ इक्यानवे में, तो सत्रह सौ इक्यानवे वह दौर है स्टूडेंट्स जबकि भारत में एंग्लो मैसूर वार हुआ करता था। आप ख्याल करिएगा, हमने अध्ययन कर लिया है एंग्लो मैसूर वार, जो चार मैसूर वार थे एंग्लो मैसूर वार, तो थर्ड मैसूर वार जो है वो सत्रह सौ इक्यानवे वाला समय है। तो आप दोनों के जो टाइमिंग है उसको कोरिलेट भी कर सकते हैं और आपस में उसका सामंजस्य को भी ढूंढ सकते हैं। तो आप इसको देखिए, slave revolt in Saint Domingo सत्रह सौ इक्यानवे। सत्रह सौ इक्यानवे में सेंट डोमिंगो में गुलाम मजदूरों का विद्रोह। तो सेंट डोमिंगो क्या है? वो फ्रांस का उपनिवेश है। यह उत्तर और दक्षिण अमेरिका के बीच वेस्ट इंडीज, जिसे कैरेबियन आइलैंड्स कहते हैं, में स्थित है और देश का नाम है डोमिनिकन रिपब्लिक। तो आप एटलस में देख सकते हैं स्टूडेंट्स, डोमिनिकन रिपब्लिक और हैटी, नाम सुनिए ध्यान से, डोमिनिकन रिपब्लिक और हैटी ये दोनों स्थान जो है एक ही द्वीप पे हैं और यहीं पे है सेंट डोमिंगो।
स्टूडेंट्स, जब आप वेस्ट इंडीज़ की बात करते हैं तो आपने सुना होगा कि खास करके क्रिकेट खेलने के लिए के क्षेत्र में आप देखे होंगे कि वेस्ट इंडीज़ की टीम कभी भारत जाती है, कभी वेस्ट इंडीज़ की टीम भारत आती है खेलने के लिए। ये वेस्ट इंडीज़ क्या है स्टूडेंट्स? तो वेस्ट इंडीज़ के अंतर्गत सच पूछिए तो तेरह स्वतंत्र देश हैं जो कि बहुत छोटे-छोटे हैं और इसमें अठारह डिपेंडेंसी भी आते हैं। तो वेस्ट इंडीज़ के अंतर्गत जो आते हैं वे हैं Cuba, Haiti, Dominican Republic, Jamaica, Trinidad एवं Tobago, Bahamas, Belize, Barbados, Saint Lucia, Antigua एवं Bermuda, Dominica, Cayman Islands, Virgin Islands, ये सब। तो ये सब स्टूडेंट्स आप देख सकते हैं नक्शे में। तो चलिए यहाँ पे एक छोटा सा प्रयास है, यहाँ पे बहुत स्पष्ट नक्शा दिखाना संभव नहीं है, फिर भी आप देख सकते हैं कि आ, उत्तर अमेरिका और दक्षिण अमेरिका का जो मिलन वाला स्थान है, है ना, जहाँ पे पमा, जहाँ पे मैक्सिको है, जहाँ पे पनामा है, है ना, उस स्थान पे आप देख सकते हैं, इसको कैरिबियन आइलैंड्स बोलते हैं और यहीं पे फ्रांसीसी उपनिवेश सेंट डोमिंगो था। तो इसमें आप देख सकते हैं स्टूडेंट्स, इसी द्वीप पर सत्रह सौ इक्यानवे में अफ्रीका से लाए गए गुलाम मजदूरों ने विद्रोह कर दिया। यह विद्रोह हिंसात्मक था। तो अभी-अभी स्टूडेंट्स ऐसा कि हमने देखा कि अठारह सौ उनसठ साठ वाला जो हमारा नील विद्रोह था वो हिंसात्मक नहीं था। हालांकि कहीं-कहीं वो हिंसात्मक रूप लेता है, लेकिन मूल रूप में वो नॉन वायलेंट था, अहिंसात्मक था। लेकिन सत्रह सौ इक्यानवे में जो अफ्रीका में जो विद्रोह हुआ वो हिंसात्मक था। वहाँ क्या हुआ, वहाँ खेतों में आग लगाई गई और अमीर बागान मालिकों को मार डाला गया। परिणामतः सत्रह सौ बानवे में फ्रांस सरकार ने दास प्रथा यानी स्लेवरी जो था, यानी कि मनुष्यों की जो खरीद बिक्री थी स्टूडेंट्स, उसको एबॉलिश किया गया, उसका उन्मूलन किया गया। तो ये समझने वाली बात है। और इतिहास में स्टूडेंट्स अब जब आप आगे बढ़ेंगे, कुछ और ज्ञान प्राप्त करेंगे, तो आप देखेंगे कि सेंट डोमिंगो की घटना के बाद हैटी नाम का जो देश है, बहुत ही छोटा सा एक आइलैंड कंट्री है, एक ही आइलैंड पे दो देश हैं, हैटी भी और डोमिनिकन रिपब्लिक भी। वहाँ लंबा आंदोलन चला जिसमें लगभग दो लाख हैटियंस, पचहत्तर हज़ार फ्रांसीसी और लगभग पैंतालीस हज़ार ब्रिटिश मार डाले गए। तो सन सत्रह सौ इक्यानवे से अठारह सौ चार तक चला यह आंदोलन हैटी आंदोलन के नाम से जाना गया है। तो स्टूडेंट्स, अठारहवीं शताब्दी में कैरेबियन द्वीप समूह के सेंट डोमिंगो में जो फ्रांसीसी कॉलोनी थी, वहाँ पर एक बहुत बड़ा विद्रोह देखने को मिला और इसकी एक बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़ी प्लांटर्स को, यानी कि वैसे लोगों को जो कि वहाँ पे खेती करवाते थे। तो स्टूडेंट्स, इसको इतिहास में सेंट डोमिंगो में गुलामों की बगावत नाम से जाना जाता है। तो कई चीज़ें ऐसी हैं स्टूडेंट्स जो कि हमारे देश में भी घटित हुई और दुनिया के दूसरे देशों में भी घटित हुई। जैसे हमारे देश में जो नील विद्रोह हुआ तो वह क्या था? वह जमींदारों के खिलाफ एक विद्रोह था, अंग्रेजी शासन के विरुद्ध एक विद्रोह था, शासकों के प्रति विद्रोह था, है ना। उसको हम लोग किसान विद्रोह कहते हैं, ठीक है। तो वो किसान विद्रोह है अहिंसक था, लेकिन सेंट डोमिंगो का जो विद्रोह था वो हिंसक था। भारत का जो किसान विद्रोह है वो भूमि से जुड़े हुए ऐसे लोगों का विद्रोह था जो हजारों हजार वर्षों से उसी भूमि पर रहकर अपना जीवन यापन कर रहे थे, पीढ़ी दर पीढ़ी। लेकिन जो विद्रोह सेंट डोमिंगो में हुआ वो ऐसा नहीं था, क्योंकि सेंट डोमिंगो का, का में जो विद्रोही थे वे अफ्रीका से ले जाए गए, मतलब कि वहाँ के मूल बासिंदा नहीं थे। सेंट डोमिंगो के वे मूल बासिंदे नहीं थे, बल्कि वे अफ्रीका के लोग थे जिनको स्लेव बनाकर किसान बना किसान के रूप में जो है ले जाया गया था सेंट डोमिंगो, जहाँ की उन लोगों ने विद्रोह किया था। हालांकि इनके साथ भी काफ़ी दुर्दशा रही होगी स्टूडेंट्स, और उनके साथ भी बहुत अत्याचार किया गया होगा। तो परिस्थितियाँ देखिए, ऐसी परिस्थितियाँ जो है अत्याचार के कारण ही उत्पन्न होती है। कोई भी आंदोलन या कोई भी इस प्रकार का जो है विद्रोह यूं ही नहीं होता है स्टूडेंट्स। इसके पीछे एक बहुत मतलब बहुत लंबा जो है एक प्रकार से देखा जाए तो उनके साथ अत्याचार और अनाचार काम करता है। तो जब कभी भी आप सेंट डोमिंगो की बगावत के बारे में पढ़ेंगे तो अपने देश का जो नील विद्रोह है इसको आप नहीं भूलेंगे। नील विद्रोह जो है एक तरह से देखा जाए तो उसका निपटारा जो है विधिपूर्वक बाद में करने का प्रयास जरूर किया गया, लेकिन आप समझ सकते हैं स्टूडेंट्स कि भारत जैसे देश में जहाँ की अंग्रेज़ों का शासन था और एक प्रकार से नीतियाँ वही लोग बनाते थे, तो कहीं ना कहीं वो भारतीयों के हक में नहीं होता था। कुछ ना कुछ काम वो लोग ऐसा कर ही देते देते थे जिससे कि अंततोगत्वा फ़ायदा किसको होता था? अंग्रेज़ों को ही होता था। तो स्टूडेंट्स, आज का जो हमारा विषय था सेंट डोमिंगो में गुलामों की बगावत, इसको आप अच्छी तरह से समझे होंगे, मुझे विश्वास है। और साथ ही साथ मैं स्टूडेंट्स आपको कहूँगा कि आप पेज नंबर थर्टी नाइन पर जो चित्र उपलब्ध है उसको भी आप देखिएगा और इस चैप्टर यानी कि इतिहास के इस तीसरे चैप्टर को आप भली भांति पढ़ने का प्रयास कीजिएगा, जिसकी शुरुआत स्टूडेंट्स पेज नंबर ट्वेंटी नाइन से लेकर के थर्टी नाइन तक है। तो इस पर मैंने आपको कुल तीन वीडियो उपलब्ध कराए और प्रयास किया कि आपको पूरी तरह से जो भी पाठ्य सामग्री है उसे मैं उपलब्ध करा दूं। तो अब सिर्फ रह गया क्या स्टूडेंट्स आपके लिए प्रश्नोत्तर। तो प्रश्नोत्तर भी मैं शीघ्र आपको उपलब्ध कराने जा रहा हूं। आप इतिहास के इस चैप्टर से जुड़े रहें और खुद से अध्ययन अवश्य करें। ठीक है स्टूडेंट्स, जय हिंद स्टूडेंट्स।